ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा अशांति रहती है, आपको ऐसा लगता है कि आपके घर में अगर पितृदोष है या फिर किसी भी प्रकार का कोई भी ग्रह परेशान कर रहा है, तो ये वीडियो आपके लिए है। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आपको समझाऊंगा। बस एक कटोरी आटे से आपको छोटा सा उपाय करना है, आपका पूरा परिवार हमेशा खुश रहेगा। बहुत ही छोटा सा उपाय है। आप सबको पता है कि अमावस्या का दिन आ गया है और इस अमावस्या के दिन ये आखिरी अमावस्या है 2022 की, तो करिएगा इस उपाय को। लेकिन उससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, आवाज़ जो भी लोग मेरी पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ठीक है। देखो, जैसा कि मैंने स्क्रीन पे लिखा था, हमें एक कटोरी क्या चाहिए होगा, इस तरीके से आटा चाहिए, ठीक है। आप क्या करेंगे, आटे को लेंगे और इसका पंजीरी बनाएंगे। पंजीरी कैसे बनाते हैं? अरे जो हमारे यहाँ सत्यनारायण भगवान की कथा होती है ना, उसमें पंजीरी बनता है प्रसाद के तौर पे, वही पंजीरी बनानी है। इसको अच्छे से भून लेना थोड़ा सा, उसमें शक्कर गुड़ तो जो भी आपको डालना होगा वो डाल लेना, जैसे पंजीरी बनाते हो, है ना। यहाँ पर मैं रेसिपी नहीं बताऊँगा। बना लिया पंजीरी और उसके बाद आपको ज़रूरत होगी इस तरीके से बेल के फल की, ठीक है। बेल का फल लेना और इसका गूदा निकाल लेना, ठीक है। गूदा निकाल के हटा देना और गूदा आपको आपको होगा भैया गूदे का क्या करना है, तो गूदा निकाल लेना और पूरा घर भर गूदे को खा लेना। बाकी ये जो खाली पोर्शन आपको दिखेगा, इस खाली पोर्शन में आपको क्या भरना है, जो पंजीरी आपने बनाया है उस पंजीरी को भर देना और ये जो एक और खाली होगा इससे इसको ढक देना, ठीक है। ढक दिया। ढकने के बाद पंजीरी भरे हुए बेल को आपको अपने पूरे घर में घुमाना है। जितने भी कमरे हैं आपके घर में, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए एक बार घूम लेना। वॉशरूम को छोड़ करके बाकी सभी कमरों में घूम लेना। उसके बाद आपके परिवार में जितने भी सदस्य प्रेजेंट टाइम में घर पे हैं, अब आपका बच्चा बाहर रहता है तो ये नहीं कि आप उसको भी ज़रूरत पड़ेगी, नहीं, जितने भी लोग इस समय आपके घर में हैं उन सभी लोगों से टच करा लीजिए उस बेल को, थोड़ा-थोड़ा करके सबके पास जाओ कि भैया इसको छू लो, इसको छू लो, एक बार टच करा लो। और टच कराने के बाद पहुंच जाना पीपल पेड़ के नीचे। कब पहुंचना है? सुबह 10 बजे से पहले पहुंच जाना पीपल पेड़ के नीचे। वो जो बेल आपने जिसमें पंजीरी भर रखी है, उस पंजीरी भरे हुए बेल को आपको इसी पीपल के नीचे छोटा सा गड्ढा खोद करके उसमें आपको उसको दबा देना है। यकीन मानिए, अमावस्या के दिन जो भी व्यक्ति दस, सुबह 10 बजे से पहले इस उपाय को कर लेता है पीपल पेड़ के नीचे, उसके घर में जो भी पितृदोष होता है, किसी भी कारण से उनके घर में परेशानी होती है, वो परेशानी हमेशा के लिए दूर ज़रूर होती है। साल का आखिरी अमावस्या है, करिएगा इस उपाय को, आप सभी के घर में हमेशा खुशियां बनी रहेंगी। मैंने कोशिश की है आप सबको अच्छा समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें, कुछ पूछना हो नहीं समझ में आया नीचे कमेंट में पूछें। आवाज़ जो भी लोग मेरी पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।